हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो बाई DK में आप सभी का स्वागत है। मेरे पास फ़ोन आते रहते हैं कि सर जी हमारे याद नहीं रही है हमारी डाटा ऑपरेटर की आईडी और डाटा अप्रूवर की आईडी, तो सर हम कैसे प्राप्त करें और हमें कैसे पता लगेगा कि हमारी डाटा ऑपरेटर की आईडी क्या थी और डाटा अप्रूवर की आईडी क्या थी। हमें याद नहीं ना हमने कहीं लिखी है। तो आज हम इस वीडियो में आपको इस समस्या का हल बताने जा रहे हैं, लेकिन इस समस्या का हल आपको तभी पता लग सकता है जब आपके पास अपने स्कूल की एडमिन आईडी हो और उसका पासवर्ड हो। यदि आपके पास आपके स्कूल की एडमिन आईडी नहीं है और उसका पासवर्ड भी नहीं है तो आप कुछ भी पता नहीं लगा सकते। अगर आपके पास अपनी स्कूल की एडमिन आईडी नहीं है तो आपके व्हाट्सएप पर या ग्रुप पर, सीआरसी ग्रुप पर एक पीली पीली पीडीएफ के रूप में लिस्ट डाली गई थी, जिसमें स्कूल के नाम लिखे हुए थे, अकाउंट नंबर लिखे हुए थे, यूनिक एजेंसी कोड लिखा हुआ था, तो वहाँ स्कूल की आईडी भी लिखी हुई थी। स्कूल की आईडी में अगर मैं कक्षा एक से आठ तक की बात करता हूँ तो वो स्कूल का नाम लिखा होता है शॉर्ट रूप में, कहीं डॉट लगी होती है, कहीं गैप होता है, तो स्कूल की वो आईडी बन जाती है। ठीक है, पासवर्ड पहले डिफ़ॉल्ट पासवर्ड वही था M D M at the rate one two three या थ्री टू वन, लेकिन बाद में वो चेंज हो गए थे जब हमने काम किया अपनी PFMS पोर्टल की साइट पर। अब अगर आप अपने एडमिन आईडी का पता लगा लेते हैं तो पासवर्ड आप अपने बीआरसी महोदय से कह करके रीसेट करवा सकते हैं, लेकिन बीआरसी महोदय को भी आप अनावश्यक रूप से परेशान ना करें। केवल 10 से 4 बजे ही उनको फ़ोन करें कि सर मैं अपने एडमिन आईडी तो मेरे याद है लेकिन मैं पासवर्ड भूल गया हूँ, मेरा पासवर्ड रिसेट कर दीजिए। तो उनको अधिकार है, क्योंकि उसमें जो हमारी एडमिन आईडी होती है स्कूल की, उसमें बीआरसी के कार्यालय की ईमेल आईडी डली हुई है। जब हम उसको करते हैं रिसेट तो वहाँ एक ओटीपी जाता है और हमारे बीआरसी महोदय उसको बता देते हैं और वो पासवर्ड रिसेट कर देते हैं। तो ये थी हमारी एडमिन आईडी का पासवर्ड का पता लगाना है, रिसेट करना। जबकि हमारे पास एडमिन आईडी भी है और उसका पासवर्ड भी है, तो हम डाटा ऑपरेटर की आईडी और डाटा अप्रूवर की आईडी भूल गए हैं, याद नहीं है हमें। ठीक है, तो चलिए आज पता करते हैं कि आप कैसे ढूंढोगे। हम चलते हैं पहले गूगल पर और यहाँ लिख लेते हैं PFMS लॉगिन। ये हमने टाइप कर लिया, यहाँ मिल गया, टच यहाँ कर लेते हैं, फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर। इसको यहाँ देखो, यहाँ लिखा हुआ है लॉगिन, यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो यहाँ यहाँ यूज़र नेम आ जाएगा, यहाँ पासवर्ड आ जाएगा। आपके सामने पठनीय होना चाहिए। जब तक ये पठनीय ना हो, आपकी समझ में ना आ रहा हो, तो आप श्रीमान जी पहले इसको चेंज भी कर सकते हैं। ये दो एरो यहाँ लिखे हुए हैं, आप इन पर क्लिक करके इसको चेंज भी कर सकते हैं। देखो ऐसे, इसको ऐसे आप चेंज करते रहिए इस प्रकार से। चलिए मैं डाल लेता हूँ अपने स्कूल की एडमिन आईडी और पासवर्ड, ठीक है, और यहाँ लॉगिन कर लेते हैं। देखिए मैंने कहा था किसी भी आप आईडी से लॉगिन करें, ये लाइन ज़रूर लिखी आती है, तो इससे डरना नहीं है आपको, आगे बढ़ते रहना है। आप देखो यहाँ हमारी एडमिन आईडी पे जो लॉगिन करते हैं दो मास्टर लिखे होते हैं। पहला मास्टर हमारा होता है जो हमारा बैलेंस देखना होता है, ठीक है, हम पहले मास्टर से बैलेंस देखते हैं और दूसरे मास्टर पे जाएंगे, ऐसे क्लिक करेंगे, देखो यहाँ यूजर लिखा हुआ है, यहाँ कुछ देर दबा के रखेंगे, जब ऐसा कुछ पेज खुल जाएगा यहाँ साइड में क्लिक करेंगे और देखो यहाँ आ जाएंगे, यहाँ मैनेज पे क्लिक करेंगे। मैनेज पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ, यहाँ कुछ ये फिलअप करना है, लेकिन आपको यहाँ कुछ भी टाइप नहीं करना है, ठीक है। आपको केवल यहाँ सर्च पे क्लिक करना है, ये जो बटन है यहाँ सर्च, आपको यहाँ कुछ भी फिलअप नहीं करना है, फिलअप नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ आप सर्च करें ऐसे, यहाँ सर्च करने के बाद देखो आपकी तीनों आईडी खुलकर आ जाएंगी। ये देखिए यहाँ ये आईडी लिखी, यूज़र नेम लिखा हुआ है, यूज़र नेम भी कहते हैं इसको। ये हमारा डाटा ऑपरेटर की आईडी है, ये डाटा अप्रूवर की आईडी है और ये हमारे एडमिन आईडी है, ठीक है। यहाँ सब लिखा होता है, यहाँ फर्स्ट नेम होता है, यहाँ सेकंड नेम होता है, यहाँ ईमेल आईडी लिखी होती है, ठीक है। देखो यहाँ तो ऊपर तो हमारे डाटा ऑपरेटर की आईडी लिखी हुई है, नीचे हमारे डाटा अप्रूवर की आईडी लिखी हुई है, ईमेल आईडी लिखी हुई है, नीचे हमारे बीआरसी महोदय की आईडी, ईमेल आईडी लिखी हुई है, ये सब लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से आप पता कर सकते हैं कि हमारे डाटा ऑपरेटर की आईडी और डाटा अप्रूवर की आईडी कौन-कौन सी है। आप यहाँ आसानी से देख सकते हैं, ये रेड कलर में यहाँ लिखी होती है, ठीक है। तो जब इसको आप देख लें तो आपको पासवर्ड रिसेट करना बड़ा आसान है। तो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा आपको कि आप यूनिक एजेंसी कोड से अपने तीनों आईडी का पासवर्ड कैसे रिसेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।